हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल कक्षा गणित में। मेरे ख्याल से आप पढ़ने के लिए बिल्कुल रेडी हो गए होंगे, और अगर नहीं हो गए तो भैया पहले कलम कॉपी बिल्कुल मेरे साथ कदम से कदम मिलाते हुए आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अगर इसमें आपने ढील कर दी तो भैया हम नहीं जानते कुछ, ठीक है। आपको मेरे साथ ही रहना है। अगर आप मेरे साथ रहेंगे तो मेरे ख्याल से 100 में 100% नंबर आएंगे, एक भी नंबर की कोई कटौती नहीं होगी। आप ये कहते होंगे सर ने तो कह दिया 100 नंबर के 100 नंबर आएंगे, भैया ऐसा कैसे हो सकता है? हो सकता है। मेरे हर साल मेरे पढ़ाए हुए बच्चों में से कुछ 10-5 बच्चे ऐसे होते हैं जो 90 प्लस, 95 प्लस और आगे भी जाते हैं, ठीक है। इसमें कोई समस्या वाली बात नहीं है। ऐसा मत सोचें कि भाई सर ने कह दिया ऐसा हो नहीं सकता। हो सकता है यदि आप मेरे साथ बिल्कुल कदम से कदम मिलाते हुए आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए खैर कोई बात नहीं, हम लास्ट क्लास की बात करें तो लास्ट क्लास में हमने आपको जो एक्सरसाइज 3.4 से प्रारंभिक रूपांतरण से ए इनवर्स ज्ञात करना सिखाया है, उसमें आपको 1 से लेकर के 9 क्वेश्चन बिल्कुल एक एक करके कंप्लीट करवाए थे। ये प्रारंभिक रूपांतरण से जब ए इनवर्स ज्ञात करते हैं तो बच्चों में ऐसा कुछ लगता है कि सर कुछ कठिन सा है, ऐसा वैसे नहीं है, बहुत सरल सी बात है। आपको वन बाई वन एक एक करके पूरा पूरा 1 से 9 तक हमने आपको पहले वाले वीडियो में पूरे क्वेश्चन कंप्लीट करवाए। अगर आपने अब तक वो वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन दबा के उसको आप एक बार कंप्लीट कर लें। 1 से 9 तक वो वहाँ पर पूरा पूरा कंप्लीट है, ठीक है। और उसके आगे आज 10वें क्वेश्चन से हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले एक अपील है, अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लें और इसके आगे क्वेश्चन नंबर 10वां देखते हैं, ठीक है। तो देखिए इस एक्सरसाइज के 9वां, 10वां, 11वां, 12वां, 13वां, 14वां, ये आपके सारे टू बाई टू ऑर्डर वाले ही क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो इसमें भी आपको ए इनवर्स ज्ञात करना है। तो मेरे ख्याल से बारी बारी से हम आपको पहले 10वां ही क्वेश्चन बता देते हैं। ये है आपका क्वेश्चन नंबर 10। क्या है, इसको हम ए बराबर मान लें। ए बराबर कितना दिया गया है, थ्री माइनस वन और ये है आपका माइनस का फोर और ये है दो, ठीक है। इसमें ए इनवर्स ज्ञात करना है तो आपको मेरे ख्याल से पता है हमें सबसे पहले करना होता है ए बराबर आई ए, यहाँ रखना है, ठीक है। ए की वैल्यू यही रखनी होती है, क्या जो दी गई है, क्या दी गई है, थ्री माइनस वन माइनस का फोर और टू, और आई बराबर जो आपका तत्समक आव्यूह होता है उसमें क्या लिखना होता है, मुख्य विकर्ण पर एक एक, बाकी सारे एलिमेंट जीरो लिखना है। तो यहाँ पर देखिए वन वन लिख दिया, ये जीरो लिख दिया, ठीक, और ए आपका यूं कहते हैं। इसके बाद क्या करना होता है, ये एल एच एस है, इसको तत्समक बनाना है, ठीक। तत्समक बनाना है मानी यहां पर एक, यहां पर एक और यहां जीरो और यहां जीरो, यही तो करना है। चलिए यहां सबसे पहले हमें क्या करना है, एक ले आना है। तो हम ऐसा करते हैं कि आर वन पे लिखें और आर वन में यहां पर हम are to अगर जोड़ दें तो हो तो माइनस जाएगा, लेकिन माइनस एक हो जाएगा, कोई बात नहीं, माइनस एक का बाद में भाग कर देंगे। तो यहाँ पर हम क्या कर दें, सबसे पहले आर वन पे लिखें, R one plus R two कर दें। देखिए इसको इससे जोड़ेंगे तो माइनस एक हो जाएगा, इसका इससे जोड़ कितना हो जाएगा, प्लस का एक हो जाएगा, ये माइनस का चार और दो आपका ज्यों का त्यों बना रहेगा। ठीक, यहाँ भी आपको वही करना है, इसको इससे जोड़ेंगे तो वन हो जाएगा, इसको इससे भी वन, ये वन हो जाएगा, और ये आपका जीरो वन आपका ज्यों का त्यों रहेगा, ए भी ज्यों का त्यों। ठीक है, क्लियर बात। चलिए बहुत अच्छी बात। अब इसके बाद हमें यहाँ पर क्या चाहिए, एक चाहिए, वो आ गया ये माइनस एक। तो ऐसा करते हैं कि आर वन पे लिख दें, कितना लिख दें, माइनस आर वन, मानी माइनस का सीधा सीधा इसमें हम गुणा कर दें, आर वन में माइनस का गुणा करके यहाँ लिख दे रहे हैं। देखो ध्यान दो, इसमें ये हो जाएगा प्लस का एक हो जाएगा, ये माइनस का एक हो जाएगा। ठीक है, और ये माइनस का चार और दो अपनी जगह पे ज्यों का त्यों बराबर का निशान लगाएं। यहाँ भी यही कर दें, ये माइनस का हो जाएगा, ये भी माइनस का हो जाएगा, ये आपका जीरो वन ज्यों का त्यों रहेगा और ए लिख दें। क्लियर। चलिए और आगे देखें। इसके बाद यहाँ पर एक ले आना था वो आ गया। अब यहाँ पर क्या चाहिए, जीरो चाहिए, तो जीरो कैसे आएगा, देखिए are to के जगह पे जीरो ले आना है, ये are to है, ये जीरो हमें करनी है इसको, तो इसमें चार का गुणा करके इसमें जोड़ दें, मानी हम लिख दें are to पे लिख दें और R two plus four R one. ठीक, चलिए आगे देखो करके दिखाएं। यहां पर चार का गुणा करें, इसमें जोड़ेंगे तो ये जीरो हो जाएगा, इसमें चार का गुणा करेंगे तो माइनस का चार हो जाएगा, और माइनस के चार में दो जोड़ेंगे तो माइनस का दो बचेगा। ठीक है, ये लिखना कहां पे, आर वन पे, ये गलत कर रहे हैं हम, आर वन पर कुछ नहीं लिखना है, आर वन तो आपका ज्यों का त्यों है, वन माइनस वन तो ये ज्यों का त्यों रहेगा। Are to पे लिखना है, इस जगह पे लिखना है। ठीक है क्या, यहां पे जीरो ले आना है, तो are to है आपका माइनस चार, इसमें चार का गुणा करके जब जोड़ेंगे तो ये आपका हो जाएगा जीरो, और इसी प्रकार ये दो है, इसमें माइनस एक में कितने का गुणा करेंगे, चार का, तो ये माइनस का चार हो जाएगा, दो के साथ जोड़ेंगे तो माइनस का दो बचेगा। ठीक है कि नहीं, बराबर। यहां देखिए बिल्कुल ठीक, आर वन पे कुछ किया नहीं है, माइनस का वन माइनस का वन ये ज्यों का त्यों। Are to पे करना है, are to ये है, इस पे क्या करना है, ये है जीरो, जीरो में जोड़ना है माइनस का चार, तो ये माइनस चार हो जाएगा, क्योंकि हमने इसमें चार का गुणा किया ना, तो अब वन में जोड़ना है माइनस चार, तो ये माइनस का तीन हो जाएगा। ठीक, और ये आपका ये ज्यों का त्यों। इसके बाद क्या करना है, इसके बाद आपको यहां पर एक ले आना है। ठीक, यहां पर एक ले आना है, तो एक कैसे ले आएंगे, ऐसा करते हैं कि सबसे पहले ऋण दो का यहां भाग कर दें, इसमें ऋण दो का जब भाग करेंगे तो एक हो जाएगा कि नहीं, तो यहां पर लिख दें are to पर लिखें और are to में भाग कितने कर दें, ऋण दो का, ठीक, दो लिख दें और माइनस यहां लगा दें। ठीक है, तो देखो क्या हो जाएगा, ये आपका वन माइनस वन ऐसा ही ज्यों का त्यों लिखा रहेगा। अब इसमें दो का ऋण दो का भाग करेंगे तो ये जीरो, और इसमें ऋण दो का भाग करेंगे तो ये एक हो जाएगा। ठीक, बराबर। यहां भी ऋण दो का भाग कर दें, देखो इस पर नहीं करना है, माइनस वन माइनस वन ज्यों का त्यों इसमें करना, are to में करना है ऋण दो का भाग, तो ये कितना हो जाएगा, प्लस का दो हो जाएगा, और यहां पर हो जाएगा तीन बटे में दो, और ये ए। ठीक है, इसके बाद देखो यहाँ पे जीरो करना है तो सीधा सीधा इसको दोनों को जोड़ दें, मानी आर वन पर लिख दें और R one plus R two कर दें, बस हो जाएगा काम। इसको इससे जोड़ेंगे तो एक रहेगा, इसको इससे जोड़ेंगे जीरो हो जाएगा और आपका जीरो वन ये ज्यों का त्यों रहेगा और बराबर का निशान लगाएं। बिल्कुल ठीक इसी प्रकार यहाँ भी करना है, इन दोनों को जोड़ के यहाँ लिखना है, देखिए इस पे तो आपका वन हो जाएगा ये। इन दोनों को जोड़ के लिखना है, देखो माइनस का एक, इसमें तीन बटे दो अगर जोड़ दें तो कितना हो जाएगा, माइनस का दो, एक, एक बटे दो हो जाएगा, ठीक है। तो इस पर क्या लिख दें, एक बटे दो लिख दें, और ये आपका are to जो है वो ज्यों का त्यों है, मानी दो और तीन बटे दो, ये ए, ठीक है। अब बताएं ये आइडेंटिटी हो गया, हो गया ना। तो जब आइडेंटिटी हो जाएगा तो कौन सा सूत्र इसमें, देखो ध्यान दो, ये कौन सा फॉर्म हो गया, ये हो गया आपका आई, ये तो आपका आई हो गया, और बराबर A inverse A, A inverse A का गुणा आई कहलाता है कि नहीं, तो ये ए है और ये ए इनवर्स है, ऐसे समझो आई ये आई बराबर ए इनवर्स इंटू ए, अर्थात ये आपका ए इनवर्स हो गया। मानी ए इनवर्स बराबर आपको सीधा लिखना है, कितना लिखना है, वन, वन अपॉइंट टू, ये टू और थ्री बाई टू। क्लियर हो गया, किसी को कोई डाउट? चलिए और आगे दूसरा सवाल आगे का ग्यारहवां सवाल देखें। तो देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ग्यारहवें क्वेश्चन में मेरे ख्याल से अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएं तो हो जाएगा, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। जैसे यहाँ पर हमें आई आई बनाना होता है, इसी को तो आई बनाना होता है, जो ए है उसी को तो आई बनाना है। तो यहाँ पर क्या है कि ये दो है, ये एक है, इस दो में से एक घटा दें, मानी ये आर वन में से are to घटा दें तो ये एक हो जाएगा, ये सीधा सीधा है। और फिर जब ये एक हो जाएगा, फिर इसमें से इसको घटाएं तो जीरो हो जाएगा। कुल मिला के मेरे ख्याल से बहुत आसान सा काम है, कर सकते हो। आगे बढ़ाएं, अगर हम बारहवें क्वेश्चन की बात करें तो ये देखिए क्वेश्चन नंबर बारह, इसमें लिखा है अगर कोई जो आव्यूह दिया जाए उसको ए लिख लें तो ये हो जाएगा छः माइनस का तीन और माइनस का दो और एक, ठीक है। इसमें सबसे पहले हमें क्या करना होता है, ए ए बराबर आई ए, ठीक है, यही तो लिखना होता है। अब ए की वैल्यू कितनी लिखते हैं, सिक्स से माइनस थ्री और माइनस टू वन, और बराबर में आई की वैल्यू आपको पता ही है, तत्समक का भी होता है वन जीरो जीरो वन, और ए आपका ज्यों का त्यों। अब देखिए यहां पर क्या बनाना होता है हमें, एक, क्योंकि आइडेंटिटी मैट्रिक्स जो होता है उसका यहां पर प्रथम अवयव एक होता है कि नहीं, यहां पर हमें एक बनाना है और एक किसी भी सूरत में यहां बन नहीं सकता। देखिए समझिए क्यों नहीं बन सकता, क्योंकि इसमें से घटाना ही तो होता है। अगर हम दो का गुणा करें तो जोड़ें या घटाएं तो अभी आपका ये एक नहीं हो सकता। तीन का गुणा करें तो तीन दूनी छह हो जाएगा, तो अभी इसको जोड़ें घटाएं <clears throat> ये आपका एक नहीं हो सकता। चार का गुणा करें चार दूनी आठ हो जाएगा, तो माइनस का आठ और छह का हिसाब किताब जोड़ें या घटाएं आपका एक नहीं हो सकता है। तो कुल मिला के इस जगह पे छह की जगह पे एक कभी नहीं बन सकता। इसका मतलब तो थोड़ा देखें, ध्यान दें, ये आर वन पे अगर लिखें, देखिए ऐसा कर दें, आर वन पे लिखें और आर वन के साथ में तीन दूनी छः होता है, प्लस का कर दें तीन are to, तो देखिए क्या बन जाएगा, समझे बात। ये इस पे, इस जगह पे लिखना है, आर वन पे लिखना है और इसमें तीन का गुणा करना है, तो ये है छः और इसमें जब तीन का गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा कि नहीं। तो ये माइनस का छः और ये प्लस का छः जब जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसी प्रकार यहां देखिए ये आपका है माइनस का तीन और ये आपका है तीन का मल्टीपल करोगे तीन हो जाएगा, तो माइनस तीन प्लस तीन योग करोगे कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक। और ये आपका ज्यों का त्यों माइनस का दो एक और बराबर, यहां देखिए ये कितना हो जाएगा, ये आर वन है आपका एक और इसमें तीन का गुणा करेंगे जोड़ेंगे तो एक का एक ही रहेगा ये। और इसी प्रकार यहां देखो ये है जीरो, इसमें तीन का गुणा करेंगे तीन एकम तीन, तीन में ये जीरो जोड़ेंगे तो तीन हो जाएगा, और ये आपका जीरो वन ज्यों का त्यों और ए लिख दें। अब आप देखें इसको, ये क्या बन गया, ये आई नहीं बन गया बल्कि ये जीरो हो गया, क्योंकि ये सारणी का नियम है, आव्यूह का नियम है कि अगर, अगर इसका पंक्ति या एक स्तंभ या एक पंक्ति अगर जीरो होता है तो इसका पूरे का मान क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। तो इसका मतलब ये आई कभी नहीं बन सकता है, इसका मतलब ए इनवर्स इसका ज्ञात नहीं होगा, क्योंकि एल एच एस का मान शून्य है, का मान शून्य है, शून्य है। क्यों शून्य है? अगर लिखना चाहें ये भी लिख सकते हैं, क्योंकि आर वन बराबर क्या है, जीरो है, ठीक है। अतः ए इनवर्स ज्ञात नहीं कर सकते, ए इनवर्स ज्ञात नहीं किया जा सकता, नहीं किया जा सकता। बात क्लियर हो गई, ठीक, क्लियर बात हो गई। अच्छा, इसके आगे सवाल नंबर तेरहवां पे पहुंचे अगर, तो तेरहवां देखिए बिल्कुल आसान सा है। कैसे, ए बराबर आई ए लिख दें और ए का तो वही मान है जो लिखना है, दो माइनस तीन और माइनस एक दो और बराबर का निशान लगाएं, आई लिख दें, कितना होता है वन जीरो जीरो वन और ए ज्यों का त्यों। अब देखो इसको कर सकते हैं, आर वन पे लिखें, यहां पर हमें एक बनाना है तो आर वन पे लिखें और क्या कर दें, R one plus R two, इसको इससे जोड़ेंगे, दो में से ऋण एक जोड़ेंगे तो क्या एक बचेगा यहाँ पे, और आर वन पे लिखना है तो एक लिख दें, इसको इससे जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ये माइनस का एक हो जाएगा, माइनस एक दो ये ज्यों का त्यों बराबर, बिल्कुल ठीक। इसमें भी ऐसे ही करना है, इसको इससे जोड़ें तो एक बना रहेगा और इसको इससे जोड़ें ये भी एक बना रहेगा, जीरो वन ये ज्यों का त्यों और ए लिख दें, ठीक है, क्लियर बात। अच्छा, इसके बाद में यहां पर जीरो लिखना होता है तो जीरो कैसे बनाएंगे, इसको इससे जोड़ दें, मानी are to पे लिख दें और R two plus R one, R two plus R one, ठीक है। तो करें, देखिए ये आपका वन माइनस वन, इसमें कुछ नहीं करना है, आपका ज्यों का त्यों है। Are to पे करना है, are to में क्या करना है, आर वन जोड़ना है, तो ये are to है, ये आर वन, इसको इससे जोड़ें जीरो हो जाएगा, इसको इससे जोड़ें तो एक हो जाएगा।
और वन वन इसको देखो आर वन पे कुछ नहीं करना, आर टू पे करना है, इनको दोनों को जोड़ के लिखना है तो कितना एक, इनको दोनों को जोड़ के लिखना है कितना हो जाएगा दो, और ए आपका ज्यों का त्यों। क्लियर। तो अब आपको क्या करना है, देखो अब यहां जीरो बनाना है तो इनको दोनों को जोड़ दें तो ये जीरो हो जाएगा, मानी आर वन पे लिख दें और R one plus R two को जोड़ के लिख दें, ठीक है। तो इस पे लिखना है, इसको जोड़ना है, इसको इससे जोड़ना है, इसको इससे जोड़ना है, ठीक है। इसको इससे जोड़ें कितना हो जाएगा एक, इसको इससे जोड़ें कितना हो जाएगा जीरो, और जीरो वन आपका ऐसा ही ज्यों का त्यों लिखा रहेगा। यहां भी वही काम करें, इसको इससे जोड़ेंगे कितना दो, इसको इससे दो और एक तीन, और आपका वन टू ये ज्यों का त्यों और ए। अब बताओ इसको ये क्या कह सकते हो, आई बन गया। तो अगर ये आइडेंटिटी हो जाए तो इसका मतलब आई बराबर ए इनवर्स ए, तो ये आपका ए इनवर्स हो गया, ठीक है। तो आपको लिखना है ए इनवर्स इक्वल टू में कितना लिखना है टू थ्री वन फोर। मेरे ख्याल से बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं। चलिए लगे हाथ सारे क्वेश्चन आपके सॉल्व कर देते हैं। और ये आपका अब आ गया है क्वेश्चन नंबर चौदह, ठीक है। तेरह के बाद क्या आ गया चौदहवां क्वेश्चन देखें, बिल्कुल आसान सा ये भी क्वेश्चन है। चौदहवां देखें, ये ए बराबर दिया गया है कितना दो एक चार दो। ये देखिए इसमें भी वही प्रॉब्लम है, क्या इसमें भी ए इनवर्स इसका ज्ञात नहीं किया जा सकता। क्यों नहीं किया जा सकता है? क्योंकि यहां पर एक हम कभी ले आ नहीं सकते, यहां पर हमें आइडेंटिटी बनाना होता है तो आइडेंटिटी ये बनेगा नहीं। क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि इसको इसमें किसी भी राशि का गुणा करें और फिर घटाएं या जोड़ें तो एक नहीं आएगा। मानिए हम देखें, ध्यान दें थोड़ा, हम पहले सूत्र के रूप में इसको लिख दें आई बराबर ए बराबर आई ए, और ए का वही मान लिख दें कितना दो एक चार दो, और बराबर का निशान आइडेंटिटी कितना होता है वन जीरो जीरो वन, और ए आपका ऐसा ज्यों का त्यों। क्लियर। अब चलिए यहां पर देखिए ये इस जगह पे are to पे लिख दें और are to में टू आर वन जोड़ दें, अगर क्या कर दें टू आर वन, तो देखिए क्या हो जाएगा, तो समझें बात। आर वन पे हमने अभी फिलहाल टू वन ऐसे ही ज्यों का त्यों लिखा रहने कुछ नहीं किया है। अब यहां पर देखिए ये चार है और इसमें दो का जब गुणा करेंगे दो दूनी चार हो जाएगा, इस चार में इस चार को घटाएंगे जीरो हो जाएगा। इसी प्रकार ये दो है, इसमें दो का गुणा करेंगे तो दो हो जाएगा, और इस दो में से इस दो को घटाएंगे क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा। और ज्यों का त्यों देखिए ये आपका आर वन ज्यों का त्यों मानी वन जीरो, are to को टू आर वन से जोड़ना है, मानी जीरो को जोड़ना है काय से, दो का गुणा करेंगे दो आ जाएगा, और एक में ये आपका एक आ जाएगा, ए ज्यों का त्यों। अब बताएं ये आपका देखो क्या है आर टू, आर टू बराबर क्या आ गया जीरो, अतः पूरा आपका ये आव्यूह क्या हो गया जीरो हो गया। और आव्यूह अगर जीरो हो गया इसका मतलब ए इनवर्स इसका ज्ञात नहीं होगा, अतः ए इनवर्स ज्ञात नहीं होगा, ज्ञात नहीं किया जा सकता, जा सकता। ठीक, मेरे ख्याल से सारे क्वेश्चन आपके क्लियर हो गए, ठीक है। अब आप सीधा थ्री बाई थ्री ऑर्डर वाले आव्यूह पे आ जाएं, ठीक है। दो, दो बाई दो के जो भी क्वेश्चन थे वो आपके पूरे पूरे खत्म हो गए, ठीक है। और मेरे ख्याल से आपने विधिवत तरीके से समझ भी लिए होंगे, है ना। और अगर आपने विधिवत तरीके से समझ लिए हैं तो एक बार लाइक ज़रूर कर दें और आगे आपका सवाल थ्री बाई थ्री का है वो भी देखें। तो पंद्रहवां, सोलहवां और सत्रहवां ये तीन सवाल आपके इस एक्सरसाइज में और रह गए, एक बहुविकल्पी क्वेश्चन और है, ठीक है। तो यहाँ पर पंद्रहवां, सोलहवां, सत्रहवां तीनों क्वेश्चन थ्री बाई थ्री के मेरे ख्याल से सेम होना चाहिए। हम पहले पंद्रहवां करेंगे, इसके बाद आगे और देखेंगे। तो पहले पंद्रहवां क्वेश्चन में क्या लिख दें, पंद्रहवां क्वेश्चन का सॉल्व करेंगे तो उसमें आपको ए बराबर आई ए लिखना होता है कि नहीं, चलो ठीक है। ए का मान वही जो दिया जाए लिख देते हैं, कितना है दो माइनस तीन तीन, फिर लिखा है कितना दो दो तीन, फिर है आपका कितना तीन माइनस दो और दो। ये आपका एक आव्यूह दिया गया आव्यूह है और बराबर यहाँ पर आपको आई का मान लिखना है, ये थ्री बाई थ्री वाला जो आई है उसको लिखना है। तो थ्री बाई थ्री ऑर्डर का जो आई होता है उसमें क्या होता है, मुख्य विकल्प पर एक एक, बाकी सब अभी अब शून्य लिख दें। तो देखो one zero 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 one zero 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 one, देखिए मुख्य विकल्प पर हमने वन वन लिख दिया, ठीक है, और ए आपका ज्यों का त्यों, क्लियर। अच्छा, अब इसके बाद में इसको हमें आई बनाना है। देखिए काम आपको वही करना है जो आपने दो बाई दो में किया है, वही तीन बाई तीन में करना है। बस केवल सावधानी इस बात की है कि यहाँ पर तीन रो हैं, तीन कॉलम हैं, तो यहाँ पर थोड़ा सावधानी से घटाना जोड़ना है बस, और कुछ बात नहीं है। देखिए ध्यान दें, यहाँ पर एक ले आना है, सबसे पहला काम वही है, एक नंबर वाला काम एक नंबर पे करेंगे। तो एक नंबर का काम क्या था हमने बताया था, इस पर पहले अवयव पर एक ले आना है। तो यहाँ पर इसमें से क्या घटा दो, या एक काम करें कि ये बड़ा है ये छोटा है, इसको एक्सचेंज कर लें, मानी आर वन और आर थ्री को आप पहले एक्सचेंज कर लें तो माइनस प्लस का खत्म काम हो जाएगा, झंझट खत्म हो जाएगा। ये आपका जो आर थ्री है वो ऊपर पहुंचा दें थ्री माइनस टू टू, और ये आपका ज्यों का त्यों रहेगा दो दो और तीन, ये ऊपर वाला ये नीचे पहुंचा दें दो माइनस तीन और तीन। लेकिन ऐसा नहीं है कि एक तरफ ये क्रिया करेंगे, यही क्रिया इधर भी करनी है। तो ये ऊपर पहुंचा दें जीरो जीरो वन, और बीच वाला ज्यों का त्यों रो रहेगा आपका जीरो वन जीरो, ये रो ज्यों का त्यों, और तीसरा जो ऊपर वाला है वो नीचे तीसरा वाला रो बना देते हैं वन जीरो जीरो, और यहाँ क्या लिख दें ए, ठीक। अच्छा, इसके बाद में देखो यहाँ पे जोड़ना घटाना आप थोड़ा आसान लगेगा क्योंकि ये आर वन है, इसमें से ये घटा दें तो एक बच रहेगा। सीधा हम यहाँ लिख दें आर वन पे लिख दें और आर वन में से are to को घटा के लिख दें, ठीक है। थोड़ा ध्यान से करना है भाई, बिल्कुल बहुत सेंसिटिव तरीके से समझना है आपको। तो यहाँ तीन में से ये दो घट जाएगा, क्या बचेगा, एक बचेगा।
इस माइनस, देखिए पूरा काम वही करना है, ये पूरा आर वन है, ये पूरा are to है, तो ये तीन में से दो घटाएंगे एक बच रहेगा, ये माइनस का दो है, ये घटाएंगे माइनस का ये भी हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, माइनस चार हो जाएगा। और ये तीन, ये दो है, इसमें से ये घटाएंगे तो माइनस का एक हो जाएगा, सही है। बाकी कुछ किया नहीं है, दो तीन, सॉरी दो दो है ना, दो दो तीन, और ये आपका दो माइनस तीन तीन, ठीक बराबर। चलिए यहाँ पर भी वही काम करना है जो यहाँ किया है, आर वन में से are to को घटाना है, ये आपका है जीरो, क्योंकि इससे इसको घटाओगे जीरो रहेगा। अब जीरो में से एक घटाएंगे तो माइनस का एक हो जाएगा, और ये एक में से जीरो घटाएंगे तो एक रहेगा। बाकी ज्यों का त्यों करना है, जीरो वन जीरो और वन जीरो जीरो, और यहाँ पर क्या लिखना है, ए लिखना है, ठीक। एकदम इतना क्लियर हो गया। तो मेरे ख्याल से यहाँ नीचे अब दिख नहीं रहा होगा, तो चलिए हम यहाँ पर लिख देते हैं, या दिख जाएगा, एक और कर दें। देखिए यहाँ पे अब देखिए क्या करना है, इसके बाद यहां पर जीरो ले आना है और यहां पर जीरो ले आना है, ठीक है। तो यहां पर जीरो ले आने के लिए क्या करते हैं, यहां पर आपका ये जीरो ले आना है तो are to पे लिखना है और are to में से दो आर वन को आपको घटाना है। कितना कितना घटाना है, दो का गुणा करके आर वन घटाना है, ठीक। और एक साथ साथ और क्रिया कर सकते हैं कि आर थ्री पे लिख दें और आर थ्री पे इस पे लिखना है, क्योंकि इसको भी जीरो करना है, तो इसमें से इसमें दो का गुणा करके मानी आर थ्री में से दो आर वन को घटाना है, ठीक। चलिए देखो यहां पर करके दिखाएं। अब आर वन पे हमने कुछ नहीं किया है, वन माइनस का फोर और माइनस वन, ये ज्यों का त्यों, ठीक है। इसके बाद में देखो यहां पे क्या किया है हमने, इसमें हमने लिखा है are to में, मानी इसमें घटा, इससे घटाना है किसको, इसमें दो का गुणा करिए, आर वन में दो का गुणा करके, तो इसमें दो का गुणा करें, दो में से दो घट जाएगा जीरो। फिर इस दो में से किसमें, इसमें दो का गुणा करेंगे तो ये माइनस का आठ हो जाएगा, लेकिन घटाएंगे तो प्लस का आठ हो जाएगा, आठ और दो कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा ये, ठीक। एक बार यहां देखो करके दिखाएं, ये दो है, इसमें से घटाना है कितना, इसमें दो का गुणा करके घटाना है, तो इसमें जब दो का गुणा करेंगे तो माइनस का ये आठ हो जाएगा, चार दूनी आठ, माइनस का आठ हो जाएगा, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो आठ दो दस हो जाएगा। क्लियर हो गया कि नहीं? अच्छा, इसी प्रकार यहां देखिए, इसमें ये है तीन और इसमें से घटाना कितना है, इसमें घटाना है इसमें दो का गुणा करके, तो इसमें जब दो का गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, माइनस दो, तो माइनस माइनस प्लस का हो जाएगा पांच, ठीक, तीन दो पांच हो जाएगा। क्लियर है इतना? अच्छा, इसके बाद में अब आते हैं तीसरे रो पे, वही काम तीसरे रो पे देखो करना है, ये दो है, इसमें दो का गुणा करना है और इससे घटाना है, ये जीरो हो जाएगा। ये माइनस का तीन है, इसमें दो का गुणा करेंगे माइनस का आठ हो जाएगा, माइनस के आठ और जब घटाएंगे माइनस के तीन से, माइनस के तीन से घटाएंगे माइनस का आठ, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और आठ में तीन घट जाएगा, पांच बचेगा, ठीक है।
इसी प्रकार यहां देखिए ये तीन है, इसमें से आपको घटाना है कितना, इसमें दो का गुणा करके घटाना है, तो जब दो का इसमें गुणा करेंगे तो माइनस का दो हो जाएगा, तो तीन और दो कितना हो गया, ये पांच हो गया। ये आपको जोड़ना घटाना जो है बहुत बहुत बारीकी से समझना है और इसको कतई भूलना नहीं है, अगर आप यहां भूल गए तो गड़बड़ हो जाएगा। ठीक, चलिए यही जो हमने ऑपरेशन यहां किया है वही यहां पर करना है, दोनों साइडों पर एक ही चीज करनी होती है। आर वन पर कुछ नहीं किया था तो ज्यों का त्यों लिखें, जीरो माइनस वन और वन। ठीक, इसके बाद आर टू पे किया था, आर टू आपका ये आर टू है और इसमें से दो का इसमें गुणा करें और जीरो से घटाएं वो तो जीरो ही रहेगा। ठीक है, और इसमें ये कितना है, एक है, और एक में से क्या ऋण दो, ऋण ऋण धन का दो हो जाएगा, तो दो और एक कितना हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा। ठीक है, एक बार समझ लें, देखो ये आपका एक है, इसमें से घटाना है कितना, माइनस का दो, तो माइनस माइनस प्लस का तीन हो जाएगा कि नहीं। इसी प्रकार यहां देखो ये है जीरो और इसमें दो का गुणा करके घटाना है तो ये कितना हो जाएगा, माइनस का दो। ठीक, अब आर थ्री पे आ जाओ, तो ये आपका कितना है वन, वन में से इसमें दो का गुणा करेंगे और घटाएंगे तो आपका वन बचेगा। ये ये जीरो है, इसमें दो का गुणा करेंगे तो माइनस का दो और घटाएंगे तो प्लस का दो हो जाएगा, मानी दो हो जाएगा जी, और जीरो माइनस दो मानी माइनस का दो हो जाएगा। इतना यहां तक किसी को कोई समस्या? अगर समस्या नहीं है तो आप आगे बढ़ जाएं, और ए आपका ये ज्यों का त्यों लिखा रहेगा। ठीक, इसके बाद अब क्या करना है आप, आपको इस यहां पे देखें, यहां पर अब हमें सबसे पहले इसको इससे घटा दें तो ये पांच बचेगा, इसको इससे घटा दें जीरो हो जाएगा। तो यहां पर हमें चूंकि जीरो चाहिए ना, जितने जीरो चाहिए वो जीरो तो बन जाए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो यहां से इसको हम are to पे लिखें, यहां लिख दें are to पे लिखें और R two minus R three करना है। ठीक, देखिए आर वन पे कुछ नहीं किया, ये ज्यों का त्यों one minus one, one minus one, sorry minus का फोर है, ये वन माइनस का फोर और माइनस का वन। ठीक, are to पे किया है, क्या किया है, are to में से आर थ्री को घटाया है, ये है are to और ये है आर थ्री, इसको इससे घटाएंगे जीरो बचेगा, इसको इससे घटाएंगे तो पांच बचेगा, और इसको इससे घटाएंगे तो ये जीरो हो जाएगा। बाकी आर थ्री पे कुछ किया नहीं है तो आर थ्री आपका जीरो फाइव फाइव आपका ज्यों का त्यों बना रहेगा, बराबर का निशान लगाएं। यहां भी वही काम करना है, देखिए आर वन पे कुछ किया नहीं है तो आर वन आपका जीरो माइनस वन और वन। ठीक है, are to पे क्या किया है, are to में से आर थ्री को घटाया है, ये आपका are to है, ये आर थ्री है, इसको इससे घटाएंगे माइनस का एक आएगा, आएगा। ये है माइनस, ये है थ्री, थ्री में से दो को घटाना है तो एक बचेगा, एक लिख दें। ये आपका माइनस का टू है, ये आपको माइनस के टू से घटाना है तो ये जीरो हो जाएगा। ठीक, और ये आपका one two minus two, one टू माइनस का टू और ए आपका ज्यों का त्यों। ठीक, थोड़ा बड़ा सवाल है भाई, इसको बहुत साथ साथ एकदम साथ साथ करेंगे काम तो सही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, अब देखिए यहां पर क्या होता है, यहां एक ले आना होता है, ये मुख्य विकर्ण है, इस पर एक एक ले आना है। तो यहां पर एक ले आने के लिए क्या कर दें, इस are to में आपका पांच का भाग पूरे में चला जाएगा, पांच का भाग कर दें, मानिए लिख दें are to पर और are to बटे पांच सी। तो यहां पर देखिए ये आपका ज्यों का त्यों, इस पर कुछ नहीं किया, वन माइनस फोर और माइनस का एक, ठीक है, इसमें पांच का भाग किया है तो क्या हो जाएगा, ये जीरो, ये वन हो जाएगा, ये भी जीरो, ठीक, और ये जीरो पांच पांच ये ज्यों का त्यों। इसके बाद यहां आ जाओ, इसके बाद यहां भी देखो आपका जीरो माइनस वन वन, ये इस पर कुछ नहीं किया, are to पे किया है, कितना पांच का भाग किया है, तो यहां पांच का भाग करेंगे माइनस एक बटे पांच हो जाएगा, यहां पांच का भाग करेंगे एक बटे पांच हो जाएगा, यहां पांच का भाग तो ये जीरो रहेगा, और वन ये टू और ये माइनस टू और ये आपका ए ज्यों का त्यों। ठीक है, इसके बाद क्या करना है, देखिए यहां पर हमें वन ले आना था आ गया, जीरो जीरो ले आना था आ गया, अब यहां भी जीरो करना है, यहां वन ले आना था वो भी आ गया। तो चलिए यहां पर पहले जीरो वाली बात सोचें कैसे आएगा। इसमें देखिए ये are to है, इसमें चार का गुणा करें और इसके साथ जोड़ दें तो जीरो हो जाएगा, क्योंकि माइनस का चार प्लस का चार जीरो हो जाएगा सीधा सीधा। तो यहां पर आपको करना है आर वन पर लिखना है और आर वन के साथ जोड़ना है फोर are to को जोड़ना है। ठीक, चलिए करके देखें। ये आपका देखिए इसमें इसमें इसको एक का एक रहेगा, इसमें जोड़ से कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि जीरो, जीरो को जोड़ेंगे तो आपका एक का एक रहेगा। इसमें चार का गुणा करके जब इसको जोड़ेंगे तो आपका ये जीरो हो जाएगा, इसमें चार का गुणा करेंगे तो जीरो रहेगा, इसके साथ जोड़ेंगे तो माइनस का एक ज्यों का त्यों रहेगा। ठीक, बाकी कहीं कुछ किया नहीं है, ये दोनों आपकी रो ज्यों की त्यों रहेंगी, zero one zero zero five five, ठीक है, और बराबर। अब यहां भी आपको वही काम करना है, ये आर वन पर इसमें चार का गुणा करके जोड़ना है, तो ये है जीरो, कोई बात नहीं, इसमें चार का गुणा करेंगे तो ऋण का चार बटे पांच हो जाएगा, जीरो के साथ जोड़ेंगे ऋण चार बटे पांच ही रहेगा। ठीक, इसमें ये है आपका आर वन, कितना है आर वन, माइनस का एक, इसमें चार का जब गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, चार बटे पांच हो जाएगा, और जोड़ दें तो कितना हो जाएगा, माइनस का पांच, चार चला जाएगा, माइनस एक बटे पांच आएगा, माइनस एक बटे पांच, और इसको एक के साथ में ये तो आपका एक रहेगा, ठीक है कि नहीं। चलिए अब are to को ज्यों कहते हो आर थ्री का ज्यों कहते हो, तो ये आपका माइनस एक बटे पाँच, ये एक बटे पाँच और ये जीरो और ये एक और ये दो और ये माइनस का दो, ए आपका ज्यों का त्यों। ठीक, देखिए हमने आपको बताया इधर क्या हो रहा है, इससे हमें कोई मतलब नहीं है।
हमें केवल एल एच एस को आई बनाना है, आइडेंटिटी इसको करना है। तो यहाँ पर देखिए हम बिल्कुल नजदीक पहुंच रहे हैं। यहाँ पर आप क्या करना है, यहाँ पे जीरो चाहिए, जीरो चाहिए ना, तो हो जाएगा। कैसे, आर थ्री है, ये देखो आर थ्री है, आर थ्री पे क्या करना है, R three minus five R two, ये इसमें पांच का गुणा करें, ये are to है ना, इसमें पांच का गुणा करके इसमें घटा दें तो जीरो हो जाएगा। आर वन पर हमने कुछ नहीं किया है, देखिए वन जीरो माइनस वन, इसके बाद are to पे कुछ नहीं किया है, zero one zero, R three पे किया है वो लिखना है, पांच ये है और इसमें पांच का गुणा करेंगे, पांच में से पांच घटाएंगे, क्या लिख दें यहाँ जीरो, तो ये आपका ठीक लिखा है, इसमें कुछ नहीं करना है, ठीक है। ये आर थ्री में इसमें से इसको घटाएंगे तो जीरो रहेगा, ये पांच में से इस पांच को घटाएंगे तो जीरो हो जाएगा, और इस पांच में से इसमें पांच का गुणा करें तो जीरो रहेगा, तो हम पांच में से जीरो घटाएगा तो ये पांच ही बचेगा, ठीक है। और बराबर का निशान लगाएं। यहां देखिए आर वन पे कुछ नहीं किया है, माइनस चार बटे पांच ज्यों का त्यों, माइनस का एक बटे पांच ज्यों का त्यों, एक ज्यों का त्यों। अब are to पर नहीं किया है कुछ, माइनस एक बटे पांच और एक बटे पांच और जीरो। अब आर थ्री में से क्या करना है, आर थ्री है एक और इसमें से घटाना कितना है, इसमें पांच का गुणा करके घटाना है, तो ये पांच का गुणा करेंगे तो पांच बटे पांच हो जाएगा माइनस का, ये कट जाएगा माइनस माइनस प्लस का, और ये क्या हो जाएगा दो हो जाएगा, एक एक दो, ठीक है। और बिल्कुल ठीक इसी प्रकार देखिए आर थ्री कितना है, आर थ्री है दो, और दो में से क्या घटाना है, इसमें पांच का गुणा करेंगे तो पांच बटे पांच हो जाएगा, मानी पांच बटे पांच एक हो गया, दो में से एक घट जाएगा, क्या बचेगा, एक बचेगा, ठीक। और ये आपका माइनस का दो है, इसमें ये आपका माइनस का दो बचेगा, ठीक, ए ज्यों का त्यों। इतना क्लियर हो गया। अच्छा, इसके बाद अब हम देखिए यहां इसको रब कर दें, मेरे ख्याल से थोड़ा जगह की अभाव हो रहा है, तो ये देखिए नीचे थोड़ा नीचे देख लें, इसको क्या कर दें, देखिए यहां से अब हमें क्या करना है, अब यहां पर हमें एक ले आना है, तो निश्चित रूप से इसमें पांच का भाग कर दें, तो पांच का भाग करने से ये आपका एक बन जाएगा, ठीक। और फिर इस एक से इसको जोड़ना है तो जीरो बन जाएगा, बस हमारा आइडेंटिटी हो जाएगा। दो ऑपरेशन आपके और रह गए मेरे ख्याल से। अगर आपने इधर का ये सब कुछ कर लिया हो तो यहां से मेट दें, और यहां से मिटाने के बाद फिर मेरे ख्याल से पूरा आएगा बाकी। और यदि यहां पर दिख रहा हो तो यहां देख लें भाई, हैं हो जाएगा। चलिए यहीं करके देख, देख दिखा देते हैं आपको। यहां पर सबसे पहले क्या करें, पांच का भाग आर थ्री पर लिखें और आर थ्री पर पांच का भाग कर दें, आर थ्री अपॉन फाइव, ठीक। चलिए इसमें आर वन पे कुछ नहीं किया है, one zero minus one. R two पर कुछ नहीं किया है, जीरो वन जीरो। और आर थ्री में पाँच का भाग किया है तो यहाँ जीरो रहेगा, यहाँ जीरो रहेगा और यहाँ पाँच का भाग चला जाएगा तो एक हो जाएगा, ठीक, बराबर। यहाँ देखिए, यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ भी वही काम है, पाँच का भाग आर थ्री में करना है तो आर वन पे कुछ नहीं करना, माइनस चार बटे पाँच ये आपका आर वन पे जो लिखा है ज्यों का त्यों, आर टू भी माइनस एक बटे पाँच ज्यों का त्यों, और ये भी आपका ये ज्यों और ये और ये आपका आर वन ये पूरा ज्यों का त्यों हो गया, ठीक। आर टू भी ज्यों का त्यों कर दें, माइनस एक बटे पाँच और एक बटे पाँच और जीरो। अब इसमें क्या करना है, इसमें पाँच का केवल भाग देना है, तो दो बटे पाँच, एक बटे पाँच और यहाँ पर माइनस का दो बटे पाँच, ठीक, और ये आपका ए ज्यों का त्यों। इतना क्लियर हो गया। चलिए बहुत अच्छी। इसके बाद हम क्या करते हैं, देखिए इसको यहाँ पर जीरो और करना है, बाकी देखो मुख्य विकर्ण पे आपका एक एक आ ही गया है, तो आपको लिखना है आर वन पर और आर वन के साथ में आर थ्री को बस जोड़ देना है, बस समझो मुख्य विकर्ण पर आपका एक एक रह जाएगा, बाकी सारे एलिमेंट जीरो अपने आप हो जाएंगे, क्योंकि इसको इससे जोड़ेंगे जीरो हो जाएगा, इसको इससे जोड़ना है, इसको इससे जोड़ना है, इसको इससे जोड़ना है, बाकी सब ज्यों का त्यों लिखेंगे। तो इसको इससे जोड़ें कितना हो जाएगा एक, इसको इससे जोड़ें कितना हो जाएगा जीरो, और इसको इससे जोड़ें कितना हो जाएगा जीरो, और ये आपका R two zero one zero, R three भी ज्यों का त्यों मानी जीरो जीरो वन बराबर। अब आपको यही काम यहाँ करना है, इससे इसको जोड़ना है, बाकी सब ज्यों का त्यों। तो इसको इससे जोड़ें, इसको इससे जोड़ें, इसको इससे जोड़ें, तो देखो ये आपका माइनस का चार बटे पाँच और जोड़ना है कितना, माइनस चार बटे पाँच में कितना जोड़ना है, दो बटे पाँच, तो दो बटे पाँच जोड़ेंगे तो माइनस का आ जाएगा कितना, दो बटे पाँच, ठीक है। अब इसको इससे जोड़ें तो मेरे ख्याल से दिख रहा है बिल्कुल जीरो हो जाएगा, ठीक है। और इसको इससे जोड़ें तो एक में जोड़ दें माइनस का दो बटे पाँच, तो जो हो गया पाँच में दो चला जाएगा और तीन बटे पाँच लिख दें, तीन बटे पाँच, ठीक है। अच्छा ये आपका ज्यों का त्यों, इसमें कुछ करना ही नहीं है are to पे, तो माइनस एक बटे पाँच, एक बटे पाँच और जीरो। आर थ्री पर भी कुछ नहीं करना है तो आप ज्यों का त्यों लिख दें, मानी दो बटे पाँच और एक बटे पाँच और माइनस का दो बटे पाँच, ठीक, और ये आपका ए ज्यों का त्यों। क्लियर इतना हो गया। अब, अब आपका ये आई बन गया, आई बराबर ए इनवर्स ए, तो इसका मतलब ये इनवर्स हो गया, ठीक है। तो यहां पर आपको सीधा लिखना है ए इनवर्स इक्वल टू कितना लिखना है, माइनस दो बटे पाँच, जीरो, तीन बटे पाँच, और ये है आपका माइनस एक बटे पाँच, एक बटे पाँच, जीरो, ये है दो बटे पाँच और एक बटे पाँच और माइनस का दो बटे पाँच।
और ये है ए, ठीक है, सॉरी ये तो ए इनवर्स हो ही गया। अब ये आपका आंसर हो गया। अगर चाहें तो इसमें ऐसे भी कह सकते हैं, ये पांच जो डिवाइड हर जगह हर संख्या पांच से डिवाइड है तो ये कॉमन लेके बाहर निकाल सकते हैं। ऋण भी आप कॉमन ले सकते हैं, तो माइनस एक बटे पाँच अगर बाहर निकाल लें तो ये आपका दो बचेगा, ये जीरो ही रहेगा और ये माइनस का तीन हो जाएगा। यहाँ पर ये एक हो जाएगा, ये माइनस का एक हो जाएगा और ये आपका जीरो ही रहेगा। ये ये कितना हो जाएगा, माइनस का दो, तो लिख दें देखिए माइनस का दो हो जाएगा ये, और ये माइनस का एक हो जाएगा और ये प्लस का दो हो जाएगा, ठीक। ये आपका ए इनवर्स क्लियर हो गया, ठीक है। थोड़ा लेंथी भाई सवाल है, इसको बहुत ध्यान से समझना है। कहीं ना कहीं अगर आपने थोड़ा भी कहीं गड़बड़ी कर दी तो इतना लंबा चौड़ा सवाल है कि आपको ढूंढना मुश्किल पड़ जाएगा कहाँ गलती हो गई है, तो बहुत ध्यान से आपको पढ़ना है। तो इसी तरीके से बिल्कुल आपका ये सोलहवां और सत्रहवां दो सवाल और हैं, इनमें भी एक और आपको करके दिखा दें, शायद मेरे ख्याल से अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको अब चलो सोलहवां सवाल दिखाते हैं। तो आगे के दो क्वेश्चन और हैं, सोलहवां और सत्रहवां। मेरे ख्याल से आपने क्वेश्चन नंबर सोलहवां बड़ी अच्छी तरीके से समझ लिया है, तो सत्रहवां ये आपका पंद्रहवां क्वेश्चन समझ लिया है, तो सोलहवां और सत्रहवां क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा आफत कुछ नहीं आपको आने वाली है। थोड़ा थोड़ा हिंट कर दें, मेरे ख्याल से आप खुद कर सकते हो। देखो पहले सोलहवां सवाल देखें, इसमें आपको लिखना होता है ए बराबर आई ए, जबकि ए बराबर क्या दिया गया है, वन थ्री माइनस टू और माइनस का थ्री जीरो माइनस का फाइव और ये है आपका टू फाइव और जीरो, ठीक। और बराबर में यहाँ पर आइडेंटिटी लिखना है, कितना हो जाएगा one zero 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 one zero और जीरो जीरो वन, और ये आपका आई ज्यों का त्यों, ठीक है। अब देखिए वही काम पहले नंबर पे, पहला अभी अब आपका एक ले आना है, यहाँ पे ऑलरेडी है, कुछ नहीं करना है। यहाँ पर जीरो बनाना है और यहाँ पर जीरो बनाना है, ठीक, दो काम एक साथ। देखिए आर टू पर लिखना है, ये are to है ना, इसी को तो जीरो बनाना है, तो are to पर लिखना है और are to के साथ में जोड़ना है आपका थ्री आर वन, इसमें तीन का गुणा करके इसमें जोड़ दें तो ये आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। एक यहाँ जीरो और करना है तो ये आर थ्री है, आर थ्री पर लिखना है और आर थ्री के साथ में घटाना है दो आर वन, ठीक, इसमें दो का गुणा करके इस दो से ये दो घटा देंगे तो जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी ये दो दो क्रियाएं आपको एक साथ करनी है। आर वन पर कुछ नहीं करना है, वन थ्री माइनस टू, यहां पर देखिए इसमें तीन का गुणा करके घटाएंगे तो ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। ये आपका जीरो, इसमें तीन का गुणा करेंगे तो जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, ठीक है। और बिल्कुल ठीक इसी प्रकार ये आपका है ऋण का पाँच और इसमें आपका तीन का जब गुणा करेंगे तो ऋण का छः हो जाएगा और ऋण के छः में ऋण का पाँच जोड़ेंगे तो माइनस का कितना ग्यारह हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में आर थ्री पे नंबर आ जाओ, आर थ्री में क्या करना है, आर थ्री है आपका ये दो और इसमें दो का गुणा करेंगे घटाएंगे तो ये जीरो हो जाएगा। ये है पाँच, इसमें तीन में दो का गुणा करेंगे, तीन दूनी छः हो जाएगा और घटाएंगे तो माइनस का एक बचेगा। ये पाँच, ये छः, घटाएंगे कितना बचेगा, माइनस एक। ये जीरो घटाएंगे कितना, माइनस माइनस प्लस का हो जाएगा चार, ये चार लिख दें, ठीक, बराबर, बिल्कुल ठीक। इसी प्रकार यहां भी वही करना है, आर वन पर कुछ नहीं करना है, वन जीरो जीरो ज्यों का त्यों। Are to पर करना है, are to पर क्या करना है, ये are to है, इसमें तीन का गुणा करके इसको जोड़ना है तो आपका जीरो रहेगा ये, ठीक है। क्या करना है फिर एक बार समझें, ये है आपका are to, यही पे तो करना है, ठीक है। तो are to ये है जीरो और ये आर वन ये है, इसमें तीन का गुणा करके जोड़ें तो आपका ये तीन हो जाएगा, ठीक है। और इसी प्रकार ये आपका है एक और एक में ये आपका एक रहेगा, ठीक है, और ये जीरो और ये भी आपका जीरो हो जाएगा। अब आ जाओ आर थ्री पर, आर थ्री कितना है, आर थ्री आपका है ये जीरो और जीरो में से घटाना है कितना, माइनस का दो हो जाएगा ये, ठीक। और ये आपका है जीरो, इसमें से ये भी जीरो हो जाएगा, ये आपका वन है, वन में से ये आपका वन बचेगा, ठीक है, और ये ज्यों का त्यों, ठीक है। मेरे ख्याल से एक आपका बिल्कुल काम कंप्लीट हो गया। यहां पर हमें जीरो चाहिए, ये जीरो चाहिए, हो गया। अब इसके बाद ये जीरो चाहिए तो क्या करेंगे, इसमें तीन का गुणा करें और इसको इसके साथ जोड़ दें, ये जीरो हो जाएगा, ठीक। मतलब जैसे जैसे हमें आई बनाना है इसको बस इतना काम याद रखना है, आई बनाना है और जोड़ने घटाने में थोड़ी सावधानी रखनी है, बाकी और कुछ नहीं करना है, बिल्कुल सार आसान सा काम है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से इसको हम छोड़ दे रहे हैं, यहीं छोड़ दे रहे हैं, इसको आप पूरा कंप्लीट करेंगे और ये दोनों क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे। बाय the way अगर कंप्लीट करने में कोई समस्या आती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, इसका हम हल आपको बाद में भेज देंगे, ठीक है। मेरे ख्याल से आपका ये क्लियर होता है। तो ये एक्सरसाइज आपकी पूरी क्लियर हो रही है, ठीक है। अगर आपको किसी प्रकार की कोई समस्या है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। आज का वीडियो आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा है तो इसको लाइक करें, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you.